देखिए, photography is an art and अक्सर लोग जो फोटोग्राफर है ना उसकी पारदर्शिता, उसकी पारखी नज़र की तारीफ करते हैं। लेकिन आज जिस फोटोग्राफी एग्जीबिशन की हम बात कर रहे हैं ना भैया, इसमें तो अब आप पारखी नज़र की बात करेंगे तो कैसे, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सीरियल Aapki Nazron Ne Samjha. अब बात यह है कि हमारे जो फोटोग्राफर साहब हैं सीरियल में वो तो नेत्रहीन हैं, ऐसे में फोटोग्राफी का जज्बा रखते हैं और क्या कमाल फोटोग्राफ्स खींचते हैं, देखिए ना।
घर का बड़ा बेटा है दर्श, जो इस दुनिया को अब कभी अपनी आंखों से नहीं देख पाएगा, लेकिन दर्श को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये किसी को अगर फर्क पड़ता है तो वो है ये दर्श की माँ, जो अपने बेटे को जी जान से प्यार करती है। अब देखिए, एक घर में एग्जीबिशन लगा हुआ है, तरह तरह के मेहमान आए हैं और वाह, इस एग्जीबिशन की तारीफ भी खूब हो रही है।
What a fabulous exhibition, huh? Thank you. कल भी पेज 3 पे आप ही छाई रही।
एज एन एक्टर आंखों से एक्सप्रेस करते हैं, आज तक ऐसे ही करते आया हूँ इतने सालों से। और यहाँ पे सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि आंखें एकदम ब्लैंक रहनी ज़रूरी हैं, तो थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, but I am trying to do my best.
वहीं जैसे ही दक्ष की एंट्री हुई, इस सभी लड़कियों ने दक्ष को घेर लिया। अब वो सुपरस्टार तो है ही, हाल ही में दक्ष ने फोटोग्राफी में भी अवार्ड जीता है।
अरे मतलब घर में एक अवार्ड विनिंग फोटोग्राफर है और आपने कैसी फोटोज ली? मेरे सर काट दी। तो ट्रॉफी के लिए ना। शोभित ने काम ही कुछ ऐसा किया है और ना जाने अनजाने में वो चीज़ हो गई है और उसके मन में बहुत बड़ा गिल्ट है उस चीज़ को लेके। बट माँ का प्यार ऑब्वियसली वो बेटों के लिए और बड़े बेटे के लिए होता है, तो उन अब बड़े बेटे को कुछ हो गया छोटे बेटे की वजह से, तो थोड़ा सा इसलिए माँ भड़क रही है।
अब ये सब तो ठीक है, हमें तो उस बात का इंतज़ार है जब दर्श की माँ का दिल टूटेगा, क्योंकि उसके प्यारे बेटे का रिश्ता जो ठुकराया जाएगा और फिर दर्श की किस्मत में ऐसी लड़की आएगी जो उसकी दुनिया बदल देगी, यानी कि उसकी आंखों की रोशनी लौट आएगी। अब हम जानते हैं कि ऐसा होने में काफ़ी वक्त लगेगा, लेकिन भाई वक्त का इंतज़ार करना ही तो मुश्किल है, इसीलिए तो हमने आपको आगे की कहानी बता दी। मुंबई से कलीम सलमानी के साथ ABP news report.
ABP news आपको रखे आगे।